Hello students, once again welcome to your own YouTube channel Learn English with Pradeep. I am Pradip Kushwaha. Student, आज की क्लास में हम वॉइस जानेंगे। वॉइस क्या है, वॉइस कितने प्रकार का होता है और एक्टिव से passive voice बदलने के कौन-कौन से नियम हैं। तो आज की क्लास में हम इसका इंट्रोडक्शन जानेंगे, इसका परिचय जानेंगे कि वॉइस क्या होता है। grammar में वॉइस का विशेष महत्व है हर प्रकार के बोर्ड एग्ज़ाम में, चाहे वो एकेडमिक हो या अन एकेडमिक, हर प्रकार के बोर्ड एग्ज़ाम में, हर प्रकार के एग्ज़ाम में वॉइस से रिलेटेड क्वेश्चंस ज़रूर पूछे जाते हैं। तो गाइस, वॉइस दो प्रकार की होती है, active voice और passive voice. Active voice में सब्जेक्ट प्रमुख होता है, सेंटेंस की शुरुआत सब्जेक्ट से होती है, जबकि passive voice में ऑब्जेक्ट प्रमुख होता है। कार्य सब्जेक्ट पर ना समाप्त होकर ऑब्जेक्ट पर समाप्त होता है, अर्थात इसमें ऑब्जेक्ट विशेष होता है और सेंटेंस की शुरुआत ऑब्जेक्ट से ही होती है और इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जांपल से शुरुआत करते हैं, आपके सामने एग्जांपल लिखा हुआ है। एग्जांपल से पहले हम लोग जानते हैं वॉइस क्या होता है। तो वॉइस किसी वाक्य में प्रयुक्त वर्ब का रूप होता है, वह रूप है जो यह दिखाता है कि या तो कर्ता कुछ कहता है या स्वयं कर्ता पर ही कुछ घटित होता है। याद रखिएगा, ये जैसे एग्जाम्पल से हम लोग देखते हैं, Ram is beating, Ram is beating, Ram पीट रहा है, या Ram is being beaten, Ram पीटा गया। इस प्रकार से हम लोग देखे हैं, राम इज़ बीटिंग, राम पिटाई कर रहा है, राम इज़ बीइंग बीटन, राम के द्वारा पिटाई किया गया। इस प्रकार से दो सेंटेंस यहाँ पर देख रहे हैं, अब राम और ये राम, दोनों सेंटेंस की शुरुआत सब्जेक्ट से हो रही है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर यह दिखाता है कि या तो कर्ता कुछ करता है या स्वयं कर्ता पर ही कुछ घटित हो रहा होता है। जैसे कुछ और एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, हम लोग जानते हैं कि, आ, सिर्फ, आ, एट प्रकार के टेंसेस को ही हम एक्टिव से पैसिव चेंज कर सकते हैं। हम लोग बारहों टेंस में से चार ऐसे टेंस हैं जिनको passive voice में नहीं बदल सकते हैं। वो हैं हमारे जैसे present perfect continuous tense, past perfect continuous tense और फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। ये फोर ऐसे सेंटेंसेस हैं जिनको हम लोग एक्टिव से पैसिव में चेंज नहीं करते हैं। शेष सभी टेंसेस की एक्टिव से passive voice बनती है। जैसे हम लोग शुरुआत करते हैं, पहला टेंस हमारा लिखा हुआ है present indefinite tense. Present indefinite tense के सेंटेंसेस को हम कैसे एक्टिव से passive voice में चेंज करते हैं, इसका फार्मूला आपके सामने दिया हुआ है। passive voice के लिए हम लोग इज़ एम आर का प्रयोग करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा, प्रेजेंट डेफिनेट टेंस में इज़ एम आर का प्रयोग करेंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। जैसे लिखा हुआ है ही हेल्प्स मी, वह मेरी हेल्प करता है। ही हेल्प्स मी, यहाँ पर देखिए He helps me, हमने क्या कहा था, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के रूप में और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में आपस में बदल लेते हैं। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है मी, ये हमारा इधर आएगा सब्जेक्टिव रूप में आ जाएगा। मी का सब्जेक्ट होता है आई और आई के साथ एम का प्रयोग होता है, तो I am और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। इस एम आर में से कोई एक लगाएंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो क्या हो जाएगा I am helped, और बाई के साथ हमको सब्जेक्ट लिखना होता है बाई, और ही को ऑब्जेक्टिव केस में लिखेंगे तो हिम हो जाएगा। तो ही हेल्प्स मी, वह मेरी मदद करता है, तो I am helped by him. याद रखिएगा, इसका स्ट्रक्चर आप लोग बना सकते हैं। जो active voice का स्ट्रक्चर कैसे होता है आप जानते ही हो, इसमें सब्जेक्ट होगा, वर्ब होगा, वी वन या वी फाइव होता है, प्लस ऑब्जेक्ट होता है इसमें। लेकिन जब इसको passive voice बनाएंगे तो इसमें पहले ऑब्जेक्ट आ जाएगा, ऑब्जेक्ट, फिर इज एम आर का प्रयोग करते हैं, फिर इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, फिर बाई के साथ हमको सब्जेक्ट लिखना होता है। इस प्रकार से जब हम लोग इसको चेंज करेंगे तो ही हेल्प्स मी, आई, फिर आई के साथ एम, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म हेल्प्ड, फिर बाई हिम, ऐसे लिखना होता है। तो हो जाएगा I am helped by him. उसी प्रकार से नेक्स्ट देख लीजिए, आई हेल्प यू, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ। यहाँ पर देखिए यू ऑब्जेक्ट है, यू को हम सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे तो जाएगा यू, यू के साथ क्या लगाते हैं, आर का प्रयोग करते हैं, यू आर, फिर हेल्प को वर्ब की थर्ड फॉर्म में तो you are helped by I का ऑब्जेक्टिव केस मी हो जाता है, तो पूरा मिलाकर हो जाएगा I help you, you are helped by me. Very good. उसी प्रकार से नेक्स्ट देखिए, जैसे लिखा हुआ है शी टीचेस यू, वह आपको पढ़ाती है। यहाँ पर यू सब्जेक्ट के रूप में आएगा तो जाएगा यू, यू के साथ आर का प्रयोग करते हैं और टीचेस को जाएगा टाउट बाई हर, तो she teaches you, you are taught by her. उसी प्रकार से नेक्स्ट एग्जांपल देख लीजिए, जिसे लिखा हुआ है वी रेस्पेक्ट हिम, हम उनकी रेस्पेक्ट करते हैं। हिम को सब्जेक्ट में ही कहते हैं, ही के साथ हम लोग इज़ लगाते हैं, he is respected by we का ऑब्जेक्टिव केस होता है अस। ठीक है ना, मैं इसका कोई टेबल बनाकर आपको बता दूंगा सब्जेक्टिव केस, सब्जेक्टिव केस और पोसेसिव केस में। तो अभी के लिए हम लोग केवल इस प्रैक्टिस को सीखेंगे, प्रैक्टिस जानेंगे। तो वी रेस्पेक्ट हिम, तो he is respected by us. उसी प्रकार से इसे लिखा हुआ है people speak Hindi in Bihar, people speak Hindi in Uttar Pradesh, people speak Hindi in Karari. तो people speak Hindi in Bihar, तो क्या हो जाएगा ये बिहार।
Hindi speak people, यहाँ पर देखिए पीपल स्पीक हिंदी, हिंदी को हम लोग ऑब्जेक्ट मान लेते हैं तो हिंदी इधर आ जाएगा। Hindi is speak spoke spoken, Hindi is spoken in Bihar by the people लिखिए, चूँकि बोला तो लोगों के द्वारा जाता है इसलिए बाय पीपल लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, कॉमन सेंस है, क्योंकि हिंदी बोलने वाले लोग कौन होंगे, ऑफ कोर्स लोग ही होंगे, इसलिए यहाँ पे बाय पीपल लिखना कोई ज़रूरी नहीं होता है। उसी प्रकार से नेक्स्ट देखिए, जैसे लिखा हुआ है वी एक्सपेक्ट गुड न्यूज़, हम अच्छे समाचार की उम्मीद रखते हैं, आशा रखते हैं, एक्सपेक्ट रखते हैं, तो इसको गुड न्यूज़, ये हमारा ऑब्जेक्ट है ना, तो गुड न्यूज़ इधर आ जाए, good news, good news, news से आप इस से मत समझना कि बहुवचन में है ये, सिंगुलर नंबर, न्यूज़, न्यूज़ हमेशा सिंगुलर नंबर में होता है। गुड न्यूज़ इज़ लग जाएगा सिंगुलर नंबर के लिए, good news is expected by us लिखना कोई ज़रूरी नहीं होता है। गुड न्यूज़ इज़ एक्सपेक्टेड, हमारे द्वारा अच्छे समाचार की आशा है। अब हम लोग बात करते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का भी स्ट्रक्चर सामने दिया हुआ है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में हम लोग इज एम आर और प्लस बीइंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा। Is am are plus being और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करके हम लोग उसको passive voice बनाते हैं। तो Active voice आप लोग जानते हैं, जैसे I am eating a mango, read the example, I am eating a mango, मैं एक आम खा रहा हूँ। इसको passive voice में क्या होगा, आम मेरे द्वारा खाया जा रहा है। A mango is being eaten by me. कैसे, अब देखो ऑब्जेक्ट आएगा a mango, a mango singular number is, a mango is, फिर बीइंग, फिर वर्ब की third form eat ate eaten, a mango is being eaten, object by I को मी हो जाएगा, तो पूरा मिला करके I am eating a mango, a mango is being eaten by me. उसी प्रकार से एक और देखिए एग्जाम्पल लिखा हुआ है, दे आर सिंगिंग सॉन्ग्स, वे गीत गा, वे गीत गा रहे हैं, दे आर सिंगिंग सॉन्ग्स, तो सॉन्ग पहले हो जाएगा ऑब्जेक्ट में, है ना, ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट पहले आएगा सॉन्ग्स, क्योंकि सॉन्ग्स गीत बहुत सारे गीत हैं तो आर लग जाएगा, फिर बीइंग सिंग सैंग संग, फिर बाय देम लिखना कोई ज़रूरी नहीं है क्योंकि गीत तो लोगों के द्वारा ही गाया जाता है, अगर आप चाहें तो लिख दें, नहीं चाहें तो कोई ज़रूरी नहीं है, वैसे ना लिखना अधिक उचित माना जाता है, कॉमन सेंस। तो सॉन्ग्स आर बीइंग संग, गीत गाए जा रहे हैं या गीत उनके द्वारा गाए जा रहे हैं। उसी प्रकार से जैसे they are repairing the bridge, way bridge, वे पुल को रिपेयर कर रहे हैं, पुल की मरम्मत कर रहे हैं, या पुल उनके द्वारा मरम्मत किया जा रहा है, या पुल का मरम्मत किया जा रहा है। तो they are repairing the bridge, bridge is being repaired by them लिखना कोई ज़रूरी नहीं है। उसी प्रकार से he is helping his mother. अब देखो his mother, तो his mother object है, his mother is being helped by him, his mother is being helped by him, उसकी मदर की मदद उसके द्वारा की जा रही है। उसी प्रकार से जैसे एक और नेक्स्ट है, they are discussing the matter, way matter को डिस्कस कर रहे हैं, तो मैटर डिस्कस किया जा रहा है उनके द्वारा, उनके द्वारा लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, तो जाएगा the matter is being discussed, बस इतना ही बहुत है इसमें। तो हम देख रहे हैं इसमें कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में हम लोग सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं, फिर इज एम आर को हम लोग सब्जेक्ट के पर्सन के अनुसार यूज़ करते हैं, फिर हम लोग बीइंग का प्रयोग करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर देखते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को हम लोग कैसे बनाएंगे। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को एक्टिव से पैसिव कैसे बनाएंगे? इसमें हम लोग हैज़ या हैव का प्रयोग करेंगे, प्लस बीन का प्रयोग करेंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। Has have plus been plus verb की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करके एक्टिव से पैसिव बनाते हैं। जैसे सेंटेंस देखिए लिखा हुआ है, I have finished the work, मैंने काम को ख़त्म कर लिया, मैंने काम को ख़त्म कर लिया। आई सब्जेक्ट है, हैव फिनिश्ड वर्ब हो गया, द वर्क ऑब्जेक्ट हो गया, ऑब्जेक्ट पहले आएगा, द वर्क सिंगुलर नंबर है ना, आई के साथ हैव था, लेकिन चूंकि द वर्क सिंगुलर नंबर हो गया इसलिए यहाँ पर हैज़ लगाएंगे, द वर्क हैज़ और फिर बीन, बीन लग गया यहाँ पर, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म फिनिश्ड और बाई मी, वो आपको लगाना ही है, सब्जेक्ट को हमको लास्ट में बाई प्लस सब्जेक्ट लिख देना होता है। तो हमने बाई प्लस सब्जेक्ट को ऑब्जेक्टिव रूप में मी कर दिया, बाई मी हो गया, तो पूरा मिलाकर क्या हो गया, I have finished the work, passive voice में होगा the work has been finished by me. Next number देखिए, ही हैज़ बीटन राम, उसने राम की पिटाई की, वह राम की पिटाई कर चुका है, उसने राम की पिटाई किया। ठीक है, अब इसको passive voice बनाना है तो पहले सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट पहले आएगा, राम हो गया, राम के साथ हैज़ हैव में से क्या लगेगा, सिंगुलर नंबर के साथ हैज़ लगता है और प्लूरल के साथ हैव लगता है, आई के साथ भी हैव लगता है, तो राम के साथ राम हैज़, फिर बीन, वर्ब की third form beat beat beaten beaten, और बाई ही का ऑब्जेक्ट हिम होता है, तो पूरा मिलाकर क्या हो गया, Ram has beaten, sorry he has beaten Ram को passive voice होगा, राम हैज़ बीन beaten by him. उसी प्रकार नेक्स्ट देखिए, her sister has cheated her, her sister has cheated her. अब देखो हर सिस्टर सब्जेक्ट हो गया, हैज़ चीटेड वर्ब हो गया, हर उसे, तो उसके बाद हर का सब्जेक्ट क्या होता है, हर को सब्जेक्टिव केस मिलाएंगे तो हो जाएगा she, she के साथ हैज़ लगता है, फिर बीन आएगा, चीटेड हो जाएगा और बाई हर सिस्टर, इस प्रकार से। जैसे एक और देख लीजिए, लिखा हुआ है राम हैज़ डिस्टर्ब्ड मी, राम ने मुझे डिस्टर्ब किया, राम ने मुझे बाधित किया, परेशान किया, तो राम सब्जेक्ट हो गया, हैज़ बीटन वर्ब हो गया, मी, तो मी को सब्जेक्टिव में आएगा तो आई हो जाएगा, आई के साथ हैव लगता है, फिर बीन, फिर डिस्टर्ब्ड बाई राम, तो क्या हो गया पूरा, ये हो गया I have been disturbed by Ram. उसी प्रकार से नेक्स्ट देखिए, someone has stolen my pen, मेरा पेन किसी ने चुरा लिया है, तो my pen subject हो गया, my pen के साथ हैज़ लगेगा, बीन स्टोलन, स्टोलन, यहाँ समवन नहीं लिखा जाता है क्योंकि समवन किसी ने चुराया होगा, कोई जानवर तो चुराया नहीं होगा, कोई भूत प्रेत या कोई नॉन लिविंग बींग्स तो चुराया नहीं होगे, डेफिनेटली इंसान ने चुराया होगा, इसलिए यहाँ पर हम लोग समवन को लास्ट में नहीं लिखते हैं। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे एग्जाम्पल लिखा हुआ है no one has seen him for last ten years, किसी ने उन्हें पिछले दस सालों से नहीं देखा है। अब देखो no one has seen him, him है ऑब्जेक्ट तो ही हो जाएगा, he has not been seen for last ten years, उसको लिख देंगे लास्ट में। फिर से एक बार देख लीजिए इसको, no one has, no one हट जाएगा, अच्छा no one has seen him for the last ten years, तो ऑब्जेक्ट पहले खोज लिया हमने, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया, ही, ही के साथ क्या लगेगा, हैज़, not भी है ना, नो वन किसी ने, अर्थात नॉट भी है, not, not been seen for the last ten years. उसी प्रकार से नेक्स्ट है he has always helped me, उसने मेरी हमेशा मदद किया है, I, I have always been helped by him. उसी प्रकार से somebody has punished the chair into corner, ठीक है, फिर देखिए समबडी हैज़ पुश्ड है, pushed the chair into the corner, somebody has pushed the chair, the chair यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्ट है, the chair के साथ हैज़ बीन पाउस्ड या पुश्ड इनटू अ कॉर्नर। तो इस प्रकार से हमने सीखा कि प्रेजेंट टेंस के तीनों को किस प्रकार से present definite tense, present continuous tense, present perfect tense, इन तीनों को हमने कैसे एक्टिव से passive voice बनाना सीखा। ये आपके सामने एक्सरसाइज दिया हुआ है, इस एक्सरसाइज को नोट डाउन करना है, फेयर कॉपी में नोट डाउन करके इसको वन बाय वन करके इसको एक्टिव से पैसिव बनाना है। जैसे आई ईट अ मैंगो, तो क्या हो जाएगा, a mango is eaten by me. इस प्रकार से आपको ये टेन एग्जाम्पल दिए हुए हैं, टेन एक्सरसाइज सेंटेंस दिए गए हैं। इन टेन सेंटेंसेस को आपको एक्टिव से पैसिव बनाना है। गाइस, मैंने कहा था आपको कि present perfect continuous tense, past perfect continuous tense और फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस टेंस और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, इनका एक्टिव से passive voice नहीं बनता है। लेकिन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बना करके दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग एक्टिव से पैसिव बनाते हैं और एक्टिव से पैसिव बनाने पर उसका हिंदी में अर्थ क्या निकलता है और कौन-कौन से परिवर्तन करने पर एक्टिव से पैसिव बनते हैं। वे नियम या वे सेंटेंसेस या वे टेंसेस जिनके बारे में हमको बताया गया है कि उनका एक्टिव से पैसिव नहीं बनता है, मैं नेक्स्ट की क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में आपको इसको बना करके दिखाऊंगा। तब तक के लिए thanks for watching the video. जय हिंद, जय भारत।